Hello, dear students, this time we are doing for class 10th, chapter 5, arithmetic progressions, exercise 5.2 का question number 13 है, how many 3-digit numbers are divisible by 7, आपको ये बताना है कि 3-digit numbers कितने है जो कि 7 से divisible है तो इसको करने के लिए आपको क्या पकता करना पड़ेगा, पहले तो जो सबसे पहला 3-digit number जो 7 से divisible है वो निकालना होगा, फिर दूसरा आपको वो नमबर निकालना है जो लास्ट सबसे बड़ा 3-digit number है, यानि ट्रिपल 9 से पहले या ट्रिपल 9 खुद अगर है तो वो तो आपके पास A आजाएगा, आपके पास A N आजाएगा और D आपका 7 खुद होगा, फिर आप इसको अशानी से निकाल सकते हैं, तो चलिए करते हैं तो सबसे पहले इसके अंदर क्या होगा, हमें A N का फार्मना लिहना होगा, A N का फार्मना क्या है, A A is equal to A plus N minus 1 D, यह फार्मला है, ओके, इसके बाद, अब आपको निकालना है, सबसे पहला जो 7 से डिजिवल नमबर है, 3 डिजिट नमबर, वो निकालते हैं तो इसके लिए, सबसे पहले बराब यहां क्या आगा हंडर्ड, हंडर्ड जो है 7 से डिजिवल है, है या नहीं, तो यह चीज़ करने के लिए, आम इसको 7 से डिवाइड करेंगे, 7 से जब इसको डिवाइड करेंगे, तो 7 की टेबल में यह पहले गया, 1 पे, ठीक है, फिर इसको डिवाइड किया, 10 मैनेस 7 आया 3, उपर से 0 उतारेंगे, फिर यह कितने पर जा रहा है, डिवाइड हो रहा है, पहले यह 1 पे गया है, फिर यह 4 पे जा रहा है, ठीक है, 7, 4, 0, 28, माइनस करने पर क्या आया, 2, अब इसके अंदर आप क्या लेंगे, आपने यहां पर छोटी वैल्यू लिये, इस केस में, यहां पर आप बड़ी वैल्यू लेंगे, क्योंकि इसमें कुछ ना कुछ तो एड करना पढ़ेगा, अगर हम 2 मैंस मैंस करेंगे, 2 अगर हम इसमें से माइनस करेंगे तो क्या होगा यह तो 2 डिजिट नमबर बन जाएगा लेकिन हमें चीए 3 डिजिट नमबर तो 28 की बजाए हम यहाँ पे लेंगे 4 के बाद 5 7, 5, 35 तो वो नमबर आया 5 यानि कि यहाँ पर 5 की कमी है 5 अगर इसमें हम एड कर दे तो वो क्या होगा 7 से डिजिबल होगा तो यह आया हमारा 1st नमबर जो की 7 से डिजिबल होगा 3 डिजिट नमबर according to the question given AP is पहला आया 105 दूसरा आयेगा 7 इसमें प्लस करेंगे 112 तीसरा आयेगा इसमें 7 प्लस करेंगे 119 अब लास्ट नमबर कौन सा है तो वो क्या होगा 999 999 के अंदर से हमें क्या माइनस करना होगा कि यह 7 का मल्टिपल बन जाए 9 माइनस 7 2 और फिर उपर से 9 उता रहेंगे 29 हो गया तो यह आया 7 पर जाए 28 फिर 9 माइनस 8 वान उपर से फिर हम 9 उता रहेंगे एक 9 हमने यहाँ पर इस्तिमाल कर लिया एक उपर हो चुका था और एक 9 आप नीचे लेंगे 7 तूजा 14 यह आया 5 अगर हम इसमें से 5 माइनस कर दें तो यह क्या हो जाएगा यह तो फिर 4 डिजिट नमबर बन जाएगा और हमें 3 डिजिट नमबर 7 से डिजबल निकालना है तो इसमें से 5 माइनस करेंगे पलस नहीं करेंगे कुछ भी माइनस करेंगे तो पहले case में हमने यहाँ पर बड़ी value ली थी, last के अंदर, इस case में हम यहाँ पर छोटी value लेगे, तो 5 इसमें से minus कर देगे, तो 994, वो number है, जो की 3-digit number है, last 3-digit number जो 7 से digital है, अब हमें तो number of, number निकालने है न, end निकालने है, तो यहाँ यह पहले वाड़े question आपने कई इ होंगे, जहाँ पर आपके पास first term है, आपके पास D है, आपके पास last term है, और आपको जो क्या करना होगा फिर, end के value निकालनी है, अब यह बिल्कुल वैसे होने बाला है, राइट, अब हम यह फार्मर लगा देंगे, an का, an is equal to क्या है, an है 994, ठीक है, तो फिर, फार्मला है हमारे पास, a plus and minus 1d, अब a और d की value में पता होनी चाहिए, तो यहाँ से हम निकालेंगे, a की value, d की value, तो a is equal to हुआ, 112, और d is equal to 7 है, an हमारे पास यह है, 994, 112, plus n minus 1, हमें n की value नहीं पता, d की value तो पता है, 7, is equal to 9994, 994, 112, इधर से हट करके, last में चला जाएगा, और जो यह n minus 1, 7, 7 multiply में यह divide में आ जाएगा, पहले इसको solve करते हैं, 4 minus 2, 2, 9 minus 1, 8, और 9 minus 1, 8, double 8, 2, आते हैं हमें, नमबर यहाँ पर, दुबार दिखते हैं, 4 minus 2, 2, 9 minus 1, 8, 9 minus 1, 8, double 8, 2, यह value मिली गए, अब यह 7 multiply में हो रहा है, इसका क्या होगा, इसका यह होगा, कि यह वह जो value है, 7 multiply में है, इधर आगे divide में आ जाएगा, तो यहाँ से ही हट गया, divide, 7 is equal to, 76 को divide करेंगे, 7 बंचा 7, 1 बचा 1 and 18, 7 बंचा 14, 4 बचा 7 बंचा 42, 126, n minus 1 is equal to, 126 आया, तो यह minus 1 है, यह दूसरी दरफ जाकर के, प्लस का हो जाएगा, तो n की value क्या आएगी, 126 प्लस में 1, 127, तो number of terms जो यहाँ निकली है, हमारे पास, वो है, 127, यानि की, 3 digit numbers, टोटल जो 7 से divisible है, वो 127 है, अगर आप इसको चेक करना चाहें, कि भई, यह ठीक है क्या, तो फिर क्या होगा, आप nth इसके अंदर यह value put कीजिए, और देखें कि क्या 994 आता है, यहाँ भी अगर चेक करें हम इसको, ए एन का formula यह है, लास्ट रम का, लास्ट रम है, 127 तो यह 126, मुल्टिप्लाइ, D की वाल्यू, 7, A की वाल्यू, 1, 1, 2, 1, 1, 2, प्लस में, 7, 6, 42, 2, 4, 7, 2, 14, 4, 18, 1, 7, 7, 7, 1, 8, तो यह वहीं चीज आपको दुबारे मिल जाती है, 1, 1, 2, प्लस में, 882, प्लस करेंगे, 2, 2, 4, 10s डिजिट को प्लस करेंगे, 1, 1, 8, 9, 100s डिजिट को प्लस करेंगे, 1, 8, 9, 9, 9, 4, बिल्कुल ठीक है, यही तो वैल्यू है, यह आपर लास्ट रम, तो इसका मत्रब हमारा अंसर बिल्कुल ठीक है, और, Congratulations, तो मिलते हैं, नेक्स वीडियो में, next solution के साथ, always have a great time, bye.